Hey guys, तो I recently visited Dilli Haat. तो आप मेट्रो से यहाँ पे बहुत इजीली आ सकते हो। मेट्रो से आप जैसे उतरोगे ना, बिल्कुल बाहर से मार्केट स्टार्ट हो जाती है। मेट्रो स्टेशन है इसका Dilli Haat INA। तो आप जैसे ही बाहर उतरोगे यहीं से मार्केट स्टार्ट हो जाती है। एक्चुअली में अंदर जो मेन मार्केट है वहाँ जाने के लिए तो टिकट लगती है, बट ये कुछ लोग हैं जिन्होंने बाहर से ही मार्केट लगाई हुई है, जहाँ पर आपको सिल्वर ज्वेलरी, बुक्स और ये राजस्थानी जो बैग्स होते हैं ना, जो ये सब चीज़ें handmade हैं। तो आप ये बाहर पे देख लोगे, ये होम डेकोर टाइप की चीज़ें हैं। यहाँ पर सिल्वर ज्वेलरी का मुझे काफ़ी आइटम्स देखने को मिला। तो आप देखो कि कितने प्रिटी हैं ये, बट हाँ थोड़ी सी ना एक्सपेंसिव मार्केट है। आप ये देखो, इन भैया ने ना सब कुछ ये शेल्स से बनाया हुआ था, मुझे इतना सुंदर लग रहा था ना। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बनाई थी जो सिर्फ शेल से बनाई हुई थी। आप देख सकते हो फ़ोटो फ्रेम्स और डेकोर के आइटम्स, और ये डायरीज़ जो हैं वो शेल से नहीं बनी है, बट ये डायरीज़ भी handmade ही थी। आप वहाँ से जैसे सीधा आप आओगे तो बस आपको Dilli Haat का मेन गेट दिख जाएगा, जिसके आपको साइड में ये टिकट काउंटर भी दिख जाएगा, जहाँ से आप टिकट ले सकते हो। एडल्ट्स के लिए थर्टी रुपीज़ की है, बच्चों की ट्वेंटी रुपीज़ की थी, and if you are a foreigner तो आपके लिए वो हंड्रेड रुपीज़ की है। टिकट दिखाने के बाद आपकी चेकिंग होती है, आपके बैग्स की चेकिंग होती है, बस वहीं से एंट्री हो जाती है, बिल्कुल मार्केट स्टार्ट हो जाती है। तो बस वहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में देखा जो handmade दुपट्टास थे। One thing about this market की ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव मार्केट है, because ये सब handmade चीज़ें हैं, handmade है तो इसमें काफ़ी ना मेहनत भी लगती है और ये बनने के बाद उतना ही सुंदर लगता है, तो इसीलिए मार्केट थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। तो यहाँ पर ये वाले जो स्केचेस वाले फ़ोटोज़ और पेंटिंग्स होती हैं ना, ये बहुत ज़्यादा थी। ये सब चीज़ें ना handmade है। इसमें मार्केट में कुछ भी देखो कि वो सब कुछ handmade है, ईच एंड एवरीथिंग। आप ये कारपेट्स देख रहे हो, ये कारपेट जो यहाँ पर इन्होंने नीचे रखा है ये फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ का था, जो handmade ही था। आपको शॉप के नंबर जो है ना वो वीडियो में ना दिख जाएंगे मोस्टली। तो ये वाली जो शॉप थी यहाँ पर जुत्तीज़ एंड जो भी मोजड़ीज़ होती हैं और जो भी लेदर से रिलेटेड होती है ना फुटवेयर्स, वो मिल जाएंगे, लड़कों की थी। तो यहाँ पर इतनी वैरायटीज़ थी। उसके बाद मैं एक शॉप पे आई जहाँ पर कुछ काफ़ी एंटीक ज्वेलरी मुझे दिखी। ज्वेलरी उनकी काफ़ी सुंदर थी, बट भैया ना वीडियो बनाने के लिए मना कर दिया तो मैंने आगे नहीं बनाई है। Then आप इन अंकल को देखो, मैंने इनको देख के इतना इम्प्रेस्ड हुई ना। उन्होंने मुझे दिखाया ये जो छोटी सी घास जैसी कुछ चीज़ होती है ना, उसको उन्होंने देखिए, आप देख लो वीडियो में वो कैसे कर रहे हैं, ये कितना ज़्यादा सुंदर बनाया उन्होंने और इसमें कितनी मेहनत लगी है। आप देख सकते हो ये कितना ब्यूटीफुल बना है वो। तो इन्होंने कितने सारी चीज़ें बनाई हैं, आप वीडियो में देखो। अंकल ने ये खुद से बनाई है, इनके छोटे-छोटे पीसेस बना के। तो that was very encouraging and very beautiful. तो मुझे वो बहुत अच्छा लगा, अंकल के लिए एक अप्रिसिएशन तो बनता ही है। उसके बाद आगे ये शॉप थी जहाँ पर ना ये खादी एंड लीनन के शर्ट्स एंड कुर्ताज मिल रहे थे, तो वहाँ से हमने एक शर्ट ले ली थी। उसके बाद मैंने देखा खाने के काफ़ी काउंटर्स थे, तो मैंने असम वाले काउंटर्स से ये नूडल्स एंड पनीर मोमोज़ लिए थे। तो noodles was good but paneer momos was okay okay. तो ये एक सूप के साथ सर्व किया था, जो सूप ना थोड़ा सा जिंजर जैसा कुछ टेस्ट कर रहा था, लाइक जिंजर वाटर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही था। काफ़ी जैसा रनी सा सूप था, मतलब मुझे सूप नहीं लग रहा था वो। तो आगे मैं गई, वहाँ पर ये शॉप थी जहाँ पर ये ना बैग्स मिल रहे थे। बैग्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही थी और काफ़ी हाई एंड बैग्स लग रहे थे मुझे, अच्छे लग रहे थे दिखने में। और इनके प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा थे। लेकिन जो मैंने पकड़ा हुआ है ना, ये इलेवन हंड्रेड का बोल रहे थे भैया, तो प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हैं सभी चीज़ों के। और ये जो है ना आप देख रहे हो, आ, इसको जूट बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है। ये उसी की पूरी मार्केट है। यहाँ पर इतने प्रिटी बैग्स थे ना, बट यहाँ से ना मैंने वो लिया है, लाइक मैक्रमे के थे या वो फिर लिनन के थे, मुझे उस फैब्रिक का भी नाम याद नहीं है। कुशन कवर्स लिए थे जो कुशन के साथ ही लिया था हमने। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो ये कश्मीरी शॉल्स, बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ थी इनकी भी, जो थे एक्सपेंसिव बट हाँ दिखने में मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे थे कि वो काफ़ी अच्छे होंगे, गर्म होंगे, तो आप डेफिनेटली ले सकते हो अगर आप वहाँ जाओ तो। इसी शॉप पर आपको ना सारे खादी के ही कपड़े मिल रहे थे। आप ये देखो साड़ी और ये शर्ट्स, कुर्ताज, काफ़ी सारी चीज़ें थी जो खादी की थी, तो ये भी बहुत अच्छा था। देन मुझे ये शॉप दिखी बहुत ही यूनिक सी, जहाँ पर सारा हैलोवीन का सामान मिल रहा था। अगर आप अपने घर में कोई भी या ऑफिस में हैलोवीन पार्टी होस्ट करने वाले हो तो आप यहाँ जाके ये सब चीज़ें ले सकते हो। इतना प्यारा सामान था उनके पास, एवरीथिंग था। मतलब आप कुछ भी जाओगे ना देखने, आपको हैलोवीन से रिलेटेड सारे डेकोर के आइटम्स मिल जाएंगी। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। एक मुझे डॉल दिखी जो उन्होंने बनाई हुई थी, कितनी प्यारी लग रही थी ये भी। तो आप यहाँ पर देखो ये छोटे-छोटे से हैं, अगर आपको ज़्यादा भी ओवर डेकोरेट नहीं करना और आपको छोटा सा ही सेलिब्रेट करना है तो आप छोटी-छोटी चीज़ें भी ले सकते हो यहाँ पर। ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर चीज़ें थी जो सारी की सारी हैंडमेड थी। फिर आप यहाँ पर देखोगे ये नेम प्लेट्स हैं, जो ये नेम प्लेट्स वो भैया उसी टाइम पर आपको बना के दे रहे थे, मतलब आपकी आंखों के सामने आपको आपके मर्ज़ी के डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बना के दे देंगे, तो वो भी काफ़ी यूनिक था। उसके बाद ये वाले ना कुछ टॉयज़ की शॉप थी जो वुडन से बने हुए थे। ये जो मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है ना, ये गेम था जिसमें आपको ना एक बीच में कॉइन जैसा कुछ होता है उसको डालना होता है। उसके बाद मैंने ये शॉप देखी जहाँ पर सारी वुडन से बनी हुई चीज़ें मिल रही थी। तो ये चॉपिंग बोर्ड जो मैं देख रही थी ये फोर फिफ्टी रुपीज़ का था, तो ये काफ़ी छोटा था तो इसीलिए मैंने नहीं लिया। उसके बाद ये शॉप थी जहाँ पर all of the items were ceramic, ceramic की आइटम्स थी सभी, ceramic ball, ceramic plate, ceramic cups, सिरामिक से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें थी इनके पास, डेकोर के भी आइटम्स थे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये बाउल के कितने अलग अलग शेप्स हैं, कितने अलग अलग डिज़ाइन। सिरामिक के कप्स भी थे और सिरामिक के बाउल सेट थे और सिरामिक के ना हैंड वॉश का जो होता है ना वो भी था इनके पास, वासेस थे, बहुत ही सुंदर सुंदर सिरामिक की बहुत सारी आइटम्स थी इनके पास। आप देख सकते हो कितने प्रिटी प्रिटी लग रहे हैं ना। तो उसमें से मैंने कुछ चीज़ें ली हैं जो मुझे लेनी थी, तो मैंने वहाँ से कुछ चीज़ें ली हैं जो बहुत ही सुंदर हैं। तो उसके बाद ना ये वाला एक था स्टॉल जहाँ पर सारे ये राजस्थानी पपेट्स और ये कुछ टांगने वाले तोरण टाइप की चीज़ें थी, तो ये भी काफ़ी सुंदर लग रहा था। बट मेरे घर में ऑलरेडी पपेट्स के टू सेट्स हैं तो इसीलिए मैंने इसे नहीं लिया, बट आप लोग ले सकते हो, ये बहुत ही सुंदर लगते हैं घर में लगाने के बाद। तो मैंने तो वो जयपुर से लिया था, आप यहीं से ले सकते हो, जयपुर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद एक ये शॉप थी जहाँ पर बैंगल्स थी, वो बैंगल्स काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रही थी। और कुर्तीज़ में आपको वैरायटीज़ मिल जाएंगी, लाइक लखनवी कुर्तीज़ का स्टॉल था और ये लखनवी और चिकनकारी इन सब का कुर्तों का भी वहाँ पर स्टॉल था। तो काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी, बट ये अगेन वो थोड़े से एक्सपेंसिव होंगे बिकॉज वो सारे हैंडमेड हैं। ये बैग्स आप देख रहे हो ये भी हैंडमेड हैं, एवरीथिंग वॉज हैंडमेड। मैं बहुत ज़्यादा अमेज थी देख के कि ये सब चीज़ें हाथ से बनी हुई हैं। उसके बाद ये मार्केट थी जहाँ पर दुपट्टाज, साड़ी, कुर्तीज़ एंड लड़कों के लिए कुर्ता, तो ये सब मिल रहा था इसी लेन में। जब आप बाहर एग्जिट करने लगोगे ना तो आपको साइड में लेन दिख जाएगी। तो यहाँ पर ये बैग्स बना रही हैं आंटी, आप देख सकते हैं। काफ़ी सारे भैया को देखा वहाँ पर लाइव चीज़ें बनाते हुए, जिससे कि हाँ हम यकीन या आप यकीन कर पाओ कि यस ये खुद से ही बना रहे हैं। जब मैंने बाहर एग्जिट कर लिया ना मार्केट से, देन ये लेडी मुझे दिखी जो देखो आप मतलब लाइव सामने वो बना रही हैं। इन्होंने ये जितना भी सामान लगाया हुआ ना ये हाथ से पेंट करके लगाया हुआ है। कितना सुंदर लग रहा है ना दिखने में, आप लोग देखो कितना प्यारा लग रहा है। And that's it for today's video. Thank you so much for watching. Comment करके बताना वीडियो कैसी लगी।